हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज का हमारा विषय है PND यानी कि Post Nasal Drip, और इसे हम पोस्ट नेजल डिस्चार्ज के नाम से भी जानते हैं। क्या होता है, कारण क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं, कैसे इसे ठीक करें और कैसे इसे पहचानेंगे। तो सबसे पहले समझ लेते हैं PND यानी कि पोस्ट नेजल ड्रिप या डिस्चार्ज, ये होता क्या है। तो इसे समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा हमारे गले के अंदर म्यूकस ग्लैंड्स होती हैं, यानी कि कुछ ग्रंथियां होती हैं। ये ग्रंथियां हमारे गले के अंदर, नाक के अंदर म्यूकस का सीक्रेशंस करती हैं। जब हमारे गले में, नाक में या श्वसन नली में कोई इन्फेक्शन जाता है, फॉरेन बॉडी जाती है, तो हमारे शरीर की जो म्यूकस मेम्ब्रेन्स होती हैं उनके अंदर जो ग्लैंड्स होती हैं, ग्रंथियां होती हैं, वो सीक्रेशंस स्टार्ट कर देती हैं और ये सीक्रेशंस जो होता है ये धीरे-धीरे बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। अब इस सीक्रेशन का फ़ायदा क्या होता है? अगर हमारे शरीर में कोई फॉरेन बॉडी जाती है, यानी कि कोई इन्फेक्शन जाता है या कोई, अ, एलर्जेंस जाता है, तो उसे ख़त्म करने के लिए, उसे पकड़ने के लिए या उसे रोकने के लिए ये क्या करती है, ग्रंथियां सीक्रेशंस करने लगती है म्यूकस का। और जब म्यूकस ज़्यादा बनने लगता है तो हमें ये इरिटेट करता है, हमें ये परेशान करता है। तो पोस्ट नेजल ड्रिप में यही होता है, जो हमारे नाक के अंदर पीछे वाले हिस्से में जो म्यूकस बन रहा होता है ये धीरे-धीरे नॉर्मल तरीके से पीछे जाता रहता है जब हम नॉर्मल होते हैं। लेकिन इसकी मात्रा जब बढ़ जाती है, सीक्रेशंस इसका ज़्यादा होने लगता है, तो ऐसी कंडीशन में ये हमें परेशान करता है, हमें इरिटेट करता है और बार-बार हमारा ध्यान उस पर चला जाता है, जिसे हम बाहर निकालने की कोशिश करते हैं या फिर उसे हम निगलने की कोशिश करते हैं। तो गले में बार-बार म्यूकस बनना, गले में बार-बार म्यूकस आना, जिसे या तो हमें बाहर निकालना पड़ रहा हो या फिर हमें अंदर की तरफ लेना पड़ रहा हो, तो ऐसी सिचुएशन में हमें PND हो जाता है। तो PND की समस्या हमने समझ ली है। अगर इसके कारण हम समझें तो कारण कुछ कॉमन रीजंस जो होती हैं वो बहुत कॉमन है और इस बीमारी को बहुत बड़ा बनाया जाता है, लेकिन ये बीमारी इतनी बड़ी नहीं है। कई जगह पर इसे डॉक्टर्स बड़ी-बड़ी बीमारियों के नाम से बताते हैं, जिसमें आप कंफ्यूजन हो जाते हैं और आपको डर लगता है कि मुझे कौन सी बीमारी हो गई है। तो PND कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिससे आपको डरने की ज़रूरत है। वर्षते हमें पता होना चाहिए कि हम कैसे इससे निपट सकते हैं, कैसे हम इससे फ्री हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं इसके लक्षण क्या होते हैं। बार-बार खांसी आना, और ये खांसी रात में बढ़ जाती है, जब हम सोते हैं दो ढाई बजे के टाइम पर स्पेशली बढ़ जाती है, बेड पर जाते हैं तब भी बढ़ जाती है। दूसरा, गले में खराश होना, क्योंकि जब म्यूकस ज़्यादा बनेगा तो हमें खराश की समस्या होगी, खराश ज़्यादा बनेगी। इसके अलावा हमें बलगम निकालने की बार-बार फीलिंग होना, थ्रॉट इन्फेक्शन की फीलिंग होना और ऐसा लगना जैसे गले में कुछ फंसा हुआ जैसा लग रहा है, म्यूकस का यानी कि लिक्विड जैसा कुछ फंसा हुआ है, ऐसा फीलिंग होना। और हमें एहसास होता है कि म्यूकस ज़्यादा बन रहा है, जिसे हम या तो निगल रहे हैं या फिर हम उसे बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। इसके कारण क्या होते हैं? कारणों की बात करें तो एलर्जी सबसे पहला होता है। किसी चीज़ से हमें एलर्जी होना, जैसे कि डस्ट है, पोलिन्स है, या फिर कोई खाने का प्रोडक्ट है, फूड हो सकता है, या फिर दूध मिल्क जैसे होता है, किसी को मिर्ची से होता है, किसी को खाने पीने की फल वगैरह से होता है, कई को स्पेशली काली मिर्च है, लौंग है, उससे होता है। कई लोगों को जो एलर्जी होता है वो सेंट से होता है या फिर परफ्यूम से होता है। कई लोग ऐसे होते हैं जिनको कोई स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रही है या स्ट्रॉन्ग कोई टेस्ट है उसकी वजह से होता है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से आपको ये समस्या होती है। तो यहाँ पर स्मेल की हम पर्टिकुलरली बात करें, टेस्ट से ये समस्या नहीं होती है। कई लोग यहाँ पर बोलते हैं कि टेस्ट अगर किसी को कोई दिक्कत आती है तब ऐसा दिक्कत होता है, तो टेस्ट से कोई समस्या नहीं है। स्मेल अगर किसी को स्ट्रांग है तो ऐसी ऐसी प्रॉब्लम से मरीज को आ सकती है। इसके अलावा कुछ इन्फेक्शंस जैसे कि वायरल इन्फेक्शंस है, कॉमन कफ कोल्ड है, उसकी वजह से हो जाता है। अगर किसी को फीवर हुआ है, वायरल फीवर हुआ है, उसकी वजह से बाद में हो जाता है। ठंड के सीज़न में होता है, वेदर चेंज होने की वजह से होता है, यानी कि अगर ठंड का सीज़न आ जाए तब ऐसे मरीज को ये दिक्कत आ सकती है। इसके अलावा भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे मरीज को एलर्जी होती है और मरीज समझ नहीं पाता है। खाने पीने में कई लोग ऐसे होते हैं जिनको दूध से एलर्जी होती है, शाम को उन्होंने दूध खाया, सुबह उनको जुकाम हो जाता है। तो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो एलर्जेंस होती हैं। ये एक कॉमन रीज़न होते हैं। और अगर बात करें ट्रीटमेंट के बारे में तो होम्योपैथी में इसके लिए काली बाइक्रोम सबसे बेस्ट मेडिसिन आता है। 200 पोटेंसी में आप लीजिएगा। 200 पोटेंसी में लेने के बाद जर्मन प्रोडक्ट लीजिएगा, जिससे कि आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। और आपको 5 ड्रॉप्स दिन में 3 बार सुबह दोपहर एंड शाम को लेनी है। इसके साथ में नेट्रम म्यूर 200 पोटेंसी में सुबह दोपहर एंड शाम को लेनी है, 5-5 ड्रॉप। ये दवाइयाँ अगर आप 15 दिन के लिए कंटिन्यूसली लेते हैं तो आपकी बीमारी ठीक हो सकती है, बहुत जल्दी आपको आराम मिल जाएगा। और ये दवाइयाँ अगर आप होम्योपैथिक चिकित्सक से एक बार सलाह लेकर लेते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसमें दवाइयों के मिलेंगे। अगर किसी व्यक्ति को कंटिन्यूसली एलर्जी रहती है तो नेट्रम म्यूर बहुत अच्छा ब्रांड मेडिसिन है, बहुत अच्छी दवाई है जो स्पेशली एलर्जी में उपयोग की जाती है। जिनको सिर में दर्द रहता है, हल्का फुल्का थकान रहता है, धूप में जाने से उनको दिक्कत होती है, तो ऐसे मरीजों को नेट्रम म्यूर बहुत जल्दी काम करता है, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। और काली बाइक्रोम स्पेशली एलर्जी के लिए होता है और नेट्रम भी स्पेशली एलर्जी के लिए होता है। तो ये दोनों ही मेडिसिन 200 पोटेंशियल में 5-5 ड्रॉप्स आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर एंड शाम को। 15 दिन जैसे ही लेंगे आपको रिजल्ट्स मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, आप ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो PND के बारे में हमने समझा, नॉर्मली ये कोई ज़्यादा बड़ी बीमारी नहीं है। अगर हम बचाव कर लेते हैं किसी भी चीज़ से, एलर्जेंस है या कोई पॉलन डस्ट वगैरह है या फिर धूल मिट्टी कण वगैरह जो भी होते हैं, या हमें किसी चीज़ से पर्टिकुलर एलर्जी है, अगर हम उससे बचाव करते हैं तो हमें ये समस्या नहीं होगी, हम आसानी से इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। कई लोगों को ये इस बीमारी लंबे समय तक चलती है, कई लोगों की ये बीमारी ठीक भी नहीं होती है, लेकिन जो उपाय मैंने आप सभी को बताया है बहुत ही कारगर उपाय है, आप इससे ठीक हो सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और PND के बारे में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बचाव करेंगे, प्रिवेंशंस करेंगे तो आप आसानी से इसे कवर कंट्रोल कर सकते हैं। आ, मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह किसी नई वीडियो में। अगर आप हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नए चैनल की लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। गले की समस्या Dr.lokendra gaud उस चैनल का नाम है, आप वहां पर जाइए। वीडियो लेक्चर्स, मेडिकल से रिलेटेड लेक्चर्स और यहाँ पर आपको गले से रिलेटेड बीमारियों के काफ़ी सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। थैंक यू for watching, नमस्कार, हैव अ नाइस डे।